Welcome to my channel Vision Without Vision आज हम इस वीडियो में तीन टॉपिक कवर करेंगे पहला count, दूसरा counter और तीसरा count blank count का काम यह है कि हमें अगर यह पता लगाना हो कि इस यह range में कि कितने cells में numerical values है तो हम count का यूज़ करते हैं count हमारे कितने cells भरे हैं उस range में वो बता लगाएगा चाहे वो numerical हो चाहे वो alpha हो count blank हमारा किसी range में कितने cells blank हैं वो count करके बताता है तो वीडियो को करते हैं शुरूँ A1 में मैंने लिखा 1 A2 में 2 3 मैंने blank छोड़ा cell A4 में मैं लिख देता हूँ ABC A5 में 5 A6 में 6 A7 blank A8 में 8 Sबसे पहले हम यह पता लगाएंगे कि इस range में यानिकी A1 से लेकर A8 तक हमारे पास कितने numerical values हैं तो उसके लिए हम लगाएंगे count शुरू करते हैं पॉर्मिला लगाना Type in the formula and press enter C O U N T A Left parent Count a left parent A1 A1 A8 Under A8 enter blank A6 has formula A10 6 cells हमारे भरे हुए हैं blank 11 अब इसी रेंज में यह देखना हो कि हमारे पास कितने cells blank हैं तो उसके लिए use करते हैं हम count blank अब इसी रेंज में दो सेल हमारे blank है अब एस रेंज में जो सेल हमारे blank हैं C3 में लिखते हैं C4 में लिखते हैं C5 में 5 C6 ब्लांक कर लेते हैं C7 में 7 C7 में 7 C8 में 8 C9 अब दुबार लगाते हैं फार्मुलास सबसे बेले काउंट इकल यवे इक रिखते हैं C1 C8 C8 ब्लांक 4 आस फार्मुला C9 इस बेंज में C1 अंज से लेकर C8 तक हमारे पास चार नुमरिकल वालुज हैं अब आप लिखते हैं आस बेंग दॐक हमारे भरेैं अब दूलास यवे ओक्त व्ला collects प्लांकåद से लेखते हैं ब्लंक का लेता हैं यवे आप लिखते अब ब्लंक कालेक का does तो अगर किसी cell में alpha और numerical values लिखी होंगी तो वो Excel इसे हमारा alpha value count करता है पैक्टिस करिएगा इसका और अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज इस वीडियो को like, share और मेरे चैनल को subscribe करिए Thank you